अगर आप एक इस किस्म की रोबोटिक कार बनाना चाहते हैं जिसमें ये geared motors, दो geared motors लगी हैं जिनके साथ व्हील्स अटैच्ड हैं और आगे कैस्टर व्हील लगा हुआ है, तो इस किस्म की जो रोबोटिक कार है इसके लिए हमारे को अगर हम Arduino से इसको बिल्ड करना चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि यहाँ पर एक Arduino लगा हो, उस Arduino से हम इन Motors को करंट सप्लाई कर रहे हों और साथ ही फिर बाद में कुछ सेंसर्स वगैरह लगा के हम इस कार को रोबोटिक कार बनाना चाहते हैं, ऑब्स्टिकल अवॉइडिंग या लाइन फॉलोइंग या इस किस्म की। तो ये हम इसका सर्किट जो है इसको हम Tinkercad में सीखते हैं कि Arduino के साथ हम दो geared motors कैसे चला सकते हैं। तो ये मैं फाइनल असेंबली दिखा रहा हूँ कि हम क्या बना रहे हैं और फिर मैं इसको स्टेप बाय स्टेप समझाऊँगा। तो अभी हमने यहाँ पर Arduino जो बोर्ड लिया है और उसके साथ हमने एक ब्रेड बोर्ड अटैच किया है। ब्रेड बोर्ड को हमने उसकी अपनी पावर सप्लाई दी है और ब्रेड बोर्ड पर हमने जो है ये एक L two nine three D जो आई सी है, एक इंटीग्रेटेड सर्किट जो कहलाता है, तो ये एक आईसी हमने लगाई है जिसको motor driver ic भी कहते हैं और इससे हमने ये दो Motors अटैच करी हैं। हम Motors जो हैं वो डायरेक्टली Arduino में नहीं लगा सकते हैं क्योंकि ये Motors जो ये geared motors हैं ये काफ़ी करंट ड्रॉ करती हैं और अगर हमने इनको डायरेक्टली बोर्ड पे लगाया दो Motors को तो वो जो हमारा बोर्ड है वो फूक सकता है। इसलिए हम एक ये आई इंटीग्रेटेड सर्किट लगा के उससे इन Motors को कनेक्ट करते हैं। ये ये इंटीग्रेटेड सर्किट जो है L two nine three D ये बना ही मोटर Motors को चलाने के लिए है। तो ये अभी अगर मैं इसकी सिमुलेशन आपको दिखाऊं तो अभी हमारी जो मोटर है वो एक आ, जो है वो क्लॉकवाइज चल रही है, दूसरी एंटी क्लॉकवाइज चल रही है। तो हमारे को गाड़ी को फॉरवर्ड करने के लिए Motors को इसी कॉन्फ़िगरेशन में चलाना लगाना पड़ता है कि एक मोटर क्लॉकवाइज चले तो दूसरी एंटी क्लॉकवाइज चले और फिर वो आ, रुक रही है, दोनों Motors रुक रही हैं और फिर वो जिस भी डायरेक्शन में चल रही थी उसकी रिवर्स डायरेक्शन में चल रही हैं। तो यहाँ जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये कि अगर आप उस अपनी रोबोटिक शासी में इस किस्म की असेंबली लगाते हैं कि आपके पास दो geared motors हैं, Arduino है, एक ये L two nine three D इंटीग्रेटेड सर्किट है, एक ब्रेड बोर्ड है और पावर सप्लाई है। Arduino की अपनी अलग पावर सप्लाई है और इस ब्रेड बोर्ड की अपनी अलग पावर सप्लाई है जिनसे हम ये दो Motors चला रहे हैं। तो आप जो सर्किट है वो क्या बनाएंगे और सर्किट के अलावा जो कोड आप लिखेंगे वो कोड क्या होगा। जब हम Tinkercad में कोड लिखते हैं तो हम उसको डाउनलोड करके एक्चुअली जो हमारा फिजिकल Arduino है उसमें भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं अगर आपके पास Arduino है, है तो। और अगर Arduino नहीं भी है तो आप अपने कम से कम कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी के लिए ये Tinkercad को यूज़ करके अपनी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बढ़ा सकते हैं। तो हम ये जो सर्किट है हम इसको स्टेप बाय स्टेप बनाना सीखते हैं। फर्स्ट स्टेप में मैं आपको ये समझाऊंगा कि कैसे हम दो Motors को Arduino से लगा के चलाते हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पे मैंने अभी केवल दिखाने के लिए इनको डायरेक्टली बोर्ड पे लगाया है ताकि मैं आपको लॉजिक समझा पाऊँ, पर जब हम फाइनल असेंबली करेंगे तो हम ये Motors को डायरेक्टली नहीं लगाएंगे Arduino बोर्ड पर, हम उनको अपनी सेपरेट पावर सप्लाई देंगे और उसको हम L two nine three D chip से जोड़ेंगे। तो यहाँ पे अगर मैं ये सिमुलेशन चला रहा हूँ तो ये केवल सिंपल दिखा रही है कि किस तरीके से जो हमारी दो Motors हैं वो हम एक कोड लिखकर फॉरवर्ड और रिवर्स कर सकते हैं यूजिंग एन Arduino। तो ये सर्किट हम स्टेप बाय स्टेप बनाते हैं। तो मैं tinkercad.com पर हूँ, मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ और यहाँ सर्किट्स सिलेक्ट करके मैं कह रहा हूँ क्रिएट न्यू सर्किट। यहाँ पर हम सबसे पहले एक प्रोग्रामेबल कंपोनेंट ला रहे हैं, हमारा Arduino बोर्ड। तो मैं एक Arduino बोर्ड इस प्ले एरिया में ला रहा हूँ और उसके अलावा हम एक मोटर, डीसी मोटर, हॉबी जो गियर मोटर है वो ला रहे हैं। एक हमारे पास यहाँ और डीसी मोटर है, पर हम अभी मैं आपको वो मोटर दिखा रहा हूँ जो कि अगर आप रोबोटिक्स ट्राई करोगे तो आपको ये geared motor ही यूज़ करनी पड़ेगी। और इसको फिर मैं आर दबा के इसकी डायरेक्शन बदल रहा हूँ। तो अब हमारे पास एक ये geared motor है और ये Arduino बोर्ड है। जैसा मैंने कहा कि हम एक्चुअली इसको अलग लगाएंगे अपने ब्रेड बोर्ड पर और उसको एक अलग आईसी से कनेक्ट करेंगे, पर अभी केवल समझाने के लिए मैं आपको बताता हूँ कि सबसे पहले तो हम कह रहे हैं कि अगर हम सिंपली इस मोटर को Arduino से पावर देके चलाना चाहते तो हम क्या करते, तो हमारे पास इस मोटर में दो टर्मिनल्स हैं, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। तो ये जो मोटर का नेगेटिव टर्मिनल है हम इसको अपने Arduino के जो ग्राउंड की पिन है उस पर डाल रहे हैं और कन्वेंशन फॉलो करते हुए मैं उसको ब्लैक कर रहा हूँ। और फिर जो ये हमारी पॉजिटिव पिन है ये हम कहीं भी दे सकते हैं, तो मैं यहाँ पे नंबर फाइव पिन पर दे रहा हूँ, Arduino में नंबर फाइव पिन पर दे रहा हूँ। और फिर हमारे को एक छोटा सा प्रोग्राम लिखना पड़ेगा इस मोटर को चलाने के लिए। हमने मोटर पिन फाइव पे अटैच करी है, तो मैं कोड में जाके जो करंट प्रोग्राम है इसको डिलीट कर रहा हूँ और फिर मैं आउटपुट सेलेक्ट करके यहाँ पर सेट पिन, और हमारी ये पिन है फाइव, तो मैं कह रहा हूँ कि सेट पिन फाइव हाई, यानी कि जो पिन फाइव है उसमें वोल्टेज सप्लाई शुरू कर दो। हाई का मतलब है कि वोल्टेज सप्लाई शुरू कर दो। और मैं कंट्रोल में जाके फिर एक वेट की कमांड ला रहा हूँ कि उस पिन को फिर लेट्स से तीन सेकंड तक हाई रखना। फिर आउटपुट पे जाके मैं फिर एक और सेट पिन ला रहा हूँ और मैं यहाँ कह रहा हूँ कि यही जो पिन फाइव है इसको लो कर देना, यानी कि इस पे जो जो वोल्टेज सप्लाई है वो रोक देना। और फिर कंट्रोल में जाके मैं कह रहा हूँ कि वन सेकेंड के लिए रोक देना। और ये एक लूप है जो चलता रहेगा। तो हमारी मोटर फाइव सेकेंड्स के लिए चलेगी, फिर एक सेकेंड के लिए रुकेगी और फिर फाइव सेकेंड्स के लिए चलेगी और ये लूप कंटिन्यूसली चलता रहेगा। तो अब अगर मैं आपको ये सिमुलेशन चला के दिखाता हूँ, ये हमारी मोटर 51 आरपीएम पर चल रही है, 51 रेवोल्यूशंस पर मिनट पर चल रही है। और फिर ये तीन सेकंड चलती है, फिर रुकती है, फिर तीन सेकंड चलती है, फिर रुकती है। तो जब हम अपनी मोटर को Arduino से डायरेक्टली कनेक्ट कर रहे हैं तो उस उसमें इनफ करंट नहीं है, वोल्टेज है बट करंट नहीं है। वोल्टेज और करंट में क्या डिफरेंस था ये मैंने एक और अपने वीडियो में समझाया है। तो आ, क्योंकि इनफ करंट नहीं है इसलिए वो इतने लो आरपीएम पे चल रही है, केवल 51 आरपीएम पर ये मोटर अभी चल रही है। और दूसरी बात क्या है कि जब हम इस कॉन्फ़िगरेशन में अपनी मोटर अटैच कर रहे हैं कि सीधे ग्राउंड की पिन ग्राउंड पे देकर और दूसरी पिन को हम प्रोग्राम कर रहे हैं, तो हम इस मोटर को केवल ऑन ऑफ ही कर सकते हैं, हम इसको फॉरवर्ड रिवर्स भी नहीं कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट स्टेप पे हम समझते हैं कि अगर हमारे को इस मोटर को फॉरवर्ड रिवर्स करना है तब हमें क्या करना है। तो मैं स्टॉप सिमुलेशन करके यहाँ पर ये जो हमने ग्राउंड पे वायर दिया था इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। तो बेसिकली हमें करना क्या है कि अगर हमारे को अपनी मोटर को प्रोग्राम करना है तो जैसा मैंने एक और वीडियो में समझाया था कि ये डीसी Motors कैसे चलती हैं, कि अगर मैं इसकी पोलैरिटी फ्लिप कर देता हूँ, यानी पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल्स जो बैटरी से आ रहे हैं उनको फ्लिप कर देता हूँ, तो ये मोटर की डायरेक्शन बदल जाती है। ये क्लॉकवाइज चल रही होती है तो ये एंटी क्लॉकवाइज चलने लगती है। तो हम किसी भी मोटर को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज चला सकते हैं just by changing the polarity. और हम यही Arduino के थ्रू एक कोड लिखकर यही करना चाहते हैं कि हम अपनी मोटर की जो पोलैरिटी है वो फ्लिप कर करेंगे थ्रू कोड। तो ये करने के लिए फिर मैं नेगेटिव टर्मिनल को ग्राउंड में देने के बदले मैं उसको लेट्स से इस नंबर सिक्स में दे रहा हूँ और आ, मैं उसका कलर भी बदल रहा हूँ।
तो अब हमारे पास जो ये मोटर है ये हमारे Arduino से कनेक्टेड है पिन फाइव और सिक्स पर। और अब हम कोड क्या लिख रहे हैं कि हम पहले जो पिन फाइव को हम हाई कर रहे थे, तो हम कह रहे हैं कि अगर मैं इसको डुप्लीकेट करता हूँ तो हम कह रहे हैं कि जब हमारे को इसको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में चलाना है तो हम कह रहे हैं पिन फाइव को हाई रखना और पिन सिक्स को लो कर देना। तो हमारा सर्किट ऐसे चलेगा कि हमारी जो पिन फाइव है वो पॉजिटिव ट्रीट होगी और पिन सिक्स जो है वो नेगेटिव ट्रीट होगी। उसके बाद मैं कह रहा हूँ कि तीन सेकंड तक ये चलाना, फिर मैं इसी पूरी कमांड को डुप्लीकेट करके अब मैं उल्टा कर रहा हूँ। अब मैं कह रहा हूँ कि पिन फाइव को लो कर देना और पिन सिक्स को हाई कर देना और इसके बीच में आ, मैं इसी इसको फिर से डुप्लीकेट करके यहाँ बीच में लगा के मैं दोनों को लो कर रहा हूँ और ये जो है इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ। तो हम प्रोग्राम क्या लिख रहे हैं कि पहले पिन फाइव को, वन ऑफ द पिन्स को हाई करना, दूसरी को लो कर देना तीन सेकंड के लिए, फिर दोनों को लो कर देना यानी कि मोटर को रोक देना दो सेकंड के लिए, और फिर मैं ये जो पहले जो पिन फाइव हाई थी अब इसको लो कर रहा हूँ और जो पिन सिक्स लो थी उसको मैं हाई कर रहा हूँ, यानी कि मैं उसकी पोलैरिटी फ्लिप कर रहा हूँ। तो अब अगर मैं इसको स्टार्ट सिमुलेशन करता हूँ तो हमारी जो मोटर है वो थर्टी आर पी एम पे प्लस थर्टी आर पी एम पे चल रही है, फिर वो रुक रही है और फिर वो माइनस थर्टी आर पी एम यानी कि रिवर्स डायरेक्शन में चल रही है। तो इस तरीके से जब हम Motors को Arduino के ग्राउंड में ना देते हुए किन्हीं दो पिन्स पे देते हैं, तब हम उनको प्रोग्राम कर सकते हैं कि कौन सी कौन सी जो टर्मिनल है पॉजिटिव या नेगेटिव हम किसको हाई रखें। और ये चेंज करने के बाद कि हम किस में वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं, this is equivalent of saying कि हम पोलैरिटी फ्लिप कर रहे हैं। इस वजह से जो है मोटर हमारी, जो हमारी मोटर है वो फॉरवर्ड और रिवर्स हम थ्रू अ प्रोग्राम चला सकते हैं। अब आपको केवल लॉजिकली ये बात समझाने के लिए कि ये अगर आप एक रो, एक रोबोटिक गाड़ी बना रहे होते तो क्या करते, तो मैं स्टॉप सिमुलेशन करके एक और मोटर ला रहा हूँ। इसको भी मैं रिवर्स आर बटन दबा के इसकी डायरेक्शन ठीक कर रहा हूँ। और यहाँ पर हम अब क्या कर रहे हैं कि जो ये मोटर है, एंड अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ कि हम जब एक्चुअली गाड़ी बनाएंगे तब हम Motors को डायरेक्टली बोर्ड पे नहीं लगाएंगे, ये सिमुलेटर है इसलिए मैं लगा रहा हूँ। आप अगर फिजिकल बोर्ड में लगाओगे तो आपका बोर्ड जो है वो फूक सकता है या वो पर्टिकुलर पिन जो है वो फूक सकती है। तो यहाँ केवल लॉजिक समझाने के लिए मैं दिखा रहा हूँ। तो अब मैं दूसरी मोटर का जो पॉजिटिव टर्मिनल है उससे एक वायर और ला रहा हूँ और उस वायर को मैं फॉर एग्जांपल दे देता हूँ पिन नंबर इलेवन पर, और इसका मैं कलर बदल देता हूँ। और फिर मैं नेगेटिव से एक और वायर ला रहा हूँ मोटर की नेगेटिव टर्मिनल से, और इसको मैं दे देता हूँ पिन नंबर टेन पे।
और मैं इसका भी कलर बदल देता हूँ। तो अब हमारी ये जो दो geared motors हैं ये चार अलग-अलग पिन से कनेक्टेड हैं। तो अब अगर हम कोड में जाते हैं तो यहीं पर जहाँ पर हमने ये दो पिन्स यहाँ लगाई थी, इनको मैं डुप्लीकेट कर रहा हूँ। तो अब हम क्या कह रहे थे कि जो हमारी पिन फाइव और सिक्स को तो हम पहले प्रोग्राम कर चुके थे, अब हमारे पास इलेवन और टेन और इलेवन पिन्स हैं। तो अब हमारे को करना वही है, हम यहाँ पे कह देते हैं कि पिन इलेवन जो है उसको हाई करना, पिन टेन को लो कर देना। फिर मैं यहाँ पर यही वेट फॉर थ्री सेकेंड्स कह रहा हूँ और फिर मैं ये डिलीट करके इसी चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ और फिर इसी चीज़ को एक और बार रिपीट कर रहा हूँ। फिर मैं कह रहा हूँ कि सबको लो कर देना, यानी कि मोटर को रोक देना। और फिर मैं इसको उल्टा कर रहा हूँ, तो पहले मैंने ये हाई कहा था तो मैं इसको लो कह रहा हूँ, इसको हाई कह रहा हूँ, इसको लो कह रहा हूँ, इसको हाई कह रहा हूँ। और लेट्स से मैं चाहता हूँ कि ये केवल दो सेकंड रुके। तो अब इस कोड के साथ हम सिमुलेशन फिर से चलाते हैं। तो अब हमारी जो दो Motors हैं वो दोनों इस तरीके से लगी हुई हैं कि हम अपनी गाड़ी को, अगर हम ये पूरी असेंबली एक फिज़िकली एक शासी पे फिट करते तो हमारे पास एक टॉय कार होती, एक रोबोटिक कार होती, जिसको कि हम प्रोग्राम के थ्रू फॉरवर्ड या रिवर्स कर सकते हैं। अब अगर आप एक मिनट सोचो कि हाँ, आप एक रोबोटिक गाड़ी बना रहे हो और आपने इस किस्म की दो geared motors लगा के और प्रोग्राम करके उस कार को आपने फॉरवर्ड और रिवर्स तो कर लिया। अब अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि आपको यही कार को टर्न कराना है तो आप टर्न कैसे कराओगे? अगर आपके पास कोई रिमोट कंट्रोल कार है तो आप उसको ध्यान से देखना गाड़ी मोड़ने के लिए, और आप ये बात लॉजिकली भी समझ सकते हो कि अगर मैं एक मोटर को रोक देता हूँ और दूसरी मोटर को चलाता हूँ तो क्या होगा? ये पहिया फिक्स रहेगा, ये पहिया घूमेगा, तो हमारी गाड़ी जो है वो ऑटोमेटिकली इस तरीके से जो ऑपोजिट डायरेक्शन में, जहाँ पर भी जो भी मोटर हम चला रहे हैं उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में टर्न कर जाएगी। एंड लाइकवाइज अगर मैं इस मोटर को रोक देता हूँ और इस मोटर में करंट सप्लाई करता हूँ तो मैं हमारी गाड़ी क्या होगा, वो ऑपोजिट डायरेक्शन में टर्न कर जाएगी। अब अगर मैं इस मोटर को चलाता हूँ और इसको टोटली रोक देता हूँ तो हमारी गाड़ी जो है वो 360 डिग्री मूव कर जाएगी, सर्कुलर वे में मूव कर टर्न करेगी। पर अगर मैं चाहता हूँ कि हम सर्कुलर वे में नहीं अपनी गाड़ी टर्न करना चाहते हैं, हम तो एक slight let's say 30 degree turn लेना चाहते हैं, तब मैं क्या करूँगा कि इस कार को आ, आ, की स्पीड, इस मोटर की स्पीड फुल रखूँगा पर दूसरी मोटर की स्पीड ज़ीरो करने के बदले उसकी स्पीड थोड़ी कम कर दूंगा। तो उससे क्या होगा कि ये पहिया भी हल्का हल्का आगे चल रहा होगा और ये पहिया ज़्यादा तेज़ चल रहा होगा, तब मेरी गाड़ी जो है वो जितनी भी डिग्रीज मैं उसको मोड़ना चाहता हूँ मैं उसको मोड़ पाऊँगा। तो हम जब रोबोटिक कार्स बनाते हैं तब हमारे को यही करना पड़ता है। हम मोटर की डायरेक्शन की वो क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है ये डिटरमिन करके, और दोनों Motors में कितनी हम वोल्टेज सप्लाई कर रहे हैं उसको कंट्रोल करके हम गाड़ी को बहुत फाइनली कंट्रोल कर सकते हैं। हम उसको 360 डिग्री टर्न करा सकते हैं या हम उसको 10, 20, 30, 40 जितनी भी डिग्री लेफ्ट राइट टर्न कराना हो टर्न करा सकते हैं। और इवन सेम प्रिंसिपल रिवर्स में भी अप्लाई होगा कि अगर मेरी ये जो गाड़ी है ये रिवर्स कर रहा था मैं, तो एक तो था जैसे अभी हो रहा है कि दोनों पहिए जब पीछे मूव कर रहे हैं तो गाड़ी स्ट्रेट पीछे मूव कर रही है, पर अगर मैं रिवर्स करते हुए भी उसको टर्न कराना चाहता था तो मैं एक मोटर को रिवर्स करूँगा और दूसरी को रोक दूंगा तो वो रिवर्स में टर्न कर जाएगी। और अगर मैं एक मोटर में फुल वोल्टेज दूंगा, दूसरी में दूंगा रिवर्स साइड में ही बट कम वोल्टेज दूंगा तो वो हल्का टर्न करेगी। तो इस तरीके से हम मोटर की पोलैरिटी और उसमें हम कितना करंट सप्लाई कर रहे हैं, ये दोनों चीज़ें जो हैं इनको कंट्रोल करके अपनी कार को बहुत फाइनली कंट्रोल कर सकते हैं। तो हम वही चीज़ एक सेंसर लगा के भी कर सकते हैं कि हम एक सेंसर लगा देंगे और हम उस सेंसर को ऐसा प्रोग्राम कर देंगे कि अगर सामने एक गाड़ी आ रही है या कोई ऑब्स्टिकल आ रहा है तो अब जो है इस कार को रिवर्स कर देना, यानी कि वो सेंसर इस बोर्ड को कहेगा कि ये जो पोलैरिटी है ये फ्लिप कर दो, और पोलैरिटी फ्लिप हो जाएगी एक दो सेकंड के लिए तो गाड़ी रिवर्स हो जाएगी और वो कोलिजन जो है वो बच जाएगा। या हम प्रोग्राम कर सकते हैं कि आगे कोई चीज़ है ऑब्स्टिकल डिटेक्टिंग, हमने कोई सेंसर लगाया तो हम कह सकते हैं कि if there is a obstacle in front then stop the voltage to both the motors, तो हमारी गाड़ी रुक जाएगी। तो आई होप कॉन्सेप्चुअली आपको बात समझ में आ रही है कि अगर आप uh, एक रोबोटिक सेंसर बेस्ड कार बनाना चाहते हो तो उसका फर्स्ट स्टेप ये है कि आप उसमें डीसी Motors लगाओगे। पर जैसा मैंने कहा हम डीसी Motors को सीधे Arduino पे नहीं लगाते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो पे मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे हम एक motor driver ic लगाकर इस किस्म की रोबोटिक गाड़ी Arduino या किसी भी और माइक्रो कंट्रोलर से कैसे बनाते हैं।